मित्रो आज मेरे पास में यह एक और चाइनीस कम्पयू का मुबाइल है। जिसका नाम है कम्पयनी का नाम है हूवधन यूलीफोन और मोटल का नाम है पावऽर। जैसा कि नाम सही ही लगता है है कि इसमें पावर ज्यादा है। और यही कि मुझा धातक है। और चुकि चाहेना ऐसा है तो इसलिए थोड़ा सा दब भी गया है बॉक्स इसकी सबसे बड़ी खासियत यह है कि इसमें 6050 एमेज की बैटरी है बहुत ही ज्यादा पेटरी जो दू दिन आपका साथ निमाएगी और 64-bit प्रोसेसर है 3GB RAM है और 3GB RAM के साथ में 16GB इंटरनल दी गई है हालागि मुझे इसा लगता था कि 32GB होना चाहिए लेकि 16GB है 5.5 इंची की स्क्रीन है 1920 by 1080p का रिजल्यूशन है Full HD डिस्प्ले है 2.5D कर्वड गोरिला ग्लास 3 है इसमें safety point of view से गोरिला ग्लास 3 का उपयोग किया गया है इसके साथ ही 13MP का बैक केमरा है और 5MP का फ्रेंट केमरा है रियर के साथ में dual LED फ्लैश है यह कुछ अलग IMEI नम्मर और यूली फोन के इस्टिकर वगरा है तो आईए देखते हैं box में क्या है Chinese company के box में यूजली कोई ज्यादा कुछ होता नहीं है लेकिन देखते हैं इसमें क्या हमें दिया गया है सबसे पहले device ही हमें मिलती है इसको हम बात में दिखते हैं अब ज्यादा इंट्रेस्ट इसमें रहता है कि mobile कंपनी के मोबाइल के लावा company ने और क्या दिया है वही वा इसके साथ में हमें jack cover है इसके साथ में हमें SIM ejector pin है इसके साथ में power charging cable है device है charging charger है और यह earphones भी है earphones में जो microphone है microphone में के साथ में on-up button भी है और 3.5 mm jack का earphone है इसके साथ में हम देखें तो यह in ear type के हैं और अच्छे earphone दिखते हैं चार्जर की बात करें तो charger चुकि बैटरी बहुत बड़ी है इस हिसाब से charger भी अच्छा होना चाहिए fast charger की में उम्मीन दिक करता हूं लेकिन फिर भी देखते हैं कि बहुत बढ़िया यह charger वास्तों में दो एंपियर का पारा वोल्ट 1.5 का फास्ट चार्जर है और यह पुरी डिवाइस को दो गंटे पर चार्ज कर दता है यह वी यूएसबी ओटींची केबल है यूएसबी ओटींची का सपोड मोबाइल में मुजूद है तो इस हिसाब से यह केबल देखे-पायव से अपन दोर अक्नेट कर सकते हैं कि अब हम देखते हैं मित्रों की मोबाइल का फिजिकल ओवरले के साहे ये फ्रेंट केमरा सेंसर और ये और ये करीब साड़े पांच इंच का स्क्रीन आप देख रहे हैं इसके बेजल सम देखेंगे होम बटन है ये और इधार ये केमरा के लिए डेडिकेटट शेटर की है जिससे अपन फोटो शूट कर सकते हैं पावर की है और वाल्यूम रॉकर उपर की तरफ ये सेकंडरी माइक्रोफोन और नाइस किंसलेशन के लिए 3.5 mm जैक उल्टे हाथ की तरफ सिम ट्रे और बॉटम साइड में है ये प्राइमरी माइक्रोफोन और चार्जिंग पोर्ट इसके साथ पीछे जो की सबसे बड़ी यूएसपी है इसका वुडन बैक पैनल 13 MP कैमरा ड्यूल लेडी फ्लेश फिंगर प्रिंट सेंसर हम देखेंगे कि य इतना responsive है इसके साथ यूलीफोन प्रेंडिंग और आई अब हमें निकालके और इसके वुडन बैक पैनल को फिल करते हैं च्योंकि यह रियल वुडल वुडन पैनल है वुडन फिनिश नहीं है यह यह रियल वुडल प्लैक पैनल है इस पिकर ग्रिल है और बहुत ही डिवाइस को बूट ओन करके देखते हैं कितना समय बूट ओन में लगता है और फर्स बूट में आपने यह देखते हैं कि एनिमेशन क्या किस तरह से हैं यूलीफोन मुझे इसा लगता है कि कोई विशेश इनिमेशन नहीं है कोई साउंड भी इसमें बूटिंग में नहीं आया है सिंपल बूट है एक्दम और मुझे उम्मीद है कि इसमें शायद यूलीफोन का यू आई दिया हुआ होगा लेकिन अपने हिंदुस्तान में चलता है कि नही बहुत अच्छा है ग्लास एकदम स्नैपी है एकदम बहुत अच्छा फील आ रहा है टच करने पर इसका पूर्रा रिवीव तो मित्रों हम देखेंगे आए सिर्फ हम केमरा की क्वालिटी देख लेते हैं यह हमारा सब्जेक्ट है एंड्रोइड एंड्रोइड का अब हम एक फोटो बिना फ्लेश के लेके और देखते हैं तो फ्लेश वाले फोटो में बहुत जादा नौई से और बहुत जादा फ्लेश रखा है तो इसलिए इस फोटो को तो कोई मतलब नहीं देखने से इस फोटो को भी हम देखें तो कोई डेफिनेशन एकदम से इतनी क्लियर नहीं देखरी जूम करने से तो केमरा की क्वालिटी में तो एवरेज है इसको हम पूरे रिव्यू के साथ फिर देखेंगे अलग-अलग रिव्यू करते हैं और तब देखते हैं